पूरी तरह से शती ग्रस्थ हो गया है आशंका जताई जा रही है कि बड़ा हाथसा भी हो सकता था साथ इसमें ब्रष्टाचार होने की बात भी सामने आ रही है आपको बता दे कि हसदेव दाई तट नहर संभाग रामपुर कोरबा के अंतरगत उप संभाग पंतोरा में 5 किलो मीटर से 34 किलो मीटर तक रिटर्निंग वाल यानी नहर के किनारे बनाई गई दिवार शती ग्रस् आपको बता दे कि शासन से करोड़ो रुपिया नहर मरमत के लिए आता है लेकिन विभाग के अधिकारी इंजीनियर बंदर बाट कर गलत निर्मान कारे करा देते हैं कारे पालन अभियंता रामपुर कोरवा के द्वारा गलत जानकारी दी जाती है कि नहर क्रमांक वा उपसंभाग 15 उनके कारियाले से संचालित नहीं होता ऐसी गलत जानकारी RTI के द्वारा भी दी गई है जानकारी दी गई है कि हस्देव दाई तट नहर करमांग के एक उपसंभाग पंतोरा उनके कारियाले में नहीं आता जबकि ये कारियाले यही से संचालित होता है आशंका है कि करोडो रुपे का भिष्टाचार हो सकता है एक ही सब इंजीनियर टी आर खांडे एवं स्डियो के एल प्रसाद एवं कारेपालन अभी यंता के द्वारा शासन आय पैसो का गलत निर्मान कारे कराए गया है मानक से कम मेटेरियल डाला गया है जो दिवार भर भरा कर गिर गई अभी दिवार को बने एक साल नहीं हुआ है और फरजी टेंडर करा कर फरजी लोगों को दिला कर अधिकारी कर्मचारी द्वारा करोडो रुपे का बंदर बाठ किया गया है टी आर खंड सब इंजीनियर पिछले एक वर्ष से 5 से 34 किलो मीटर में पदस्त हैं जबकि विभाग में बहुत सारे सब इंजीनियर हैं उसके बावजूद टी आर खंडे वर्षों से पदस्त हैं इनके द्वारा अधिकारियों से 60 काट कर गलत निर्मान कारिय मानक से कम सिम किलो मीटर में नहर के लिए दिवार बनाई गई थी जो गिर गई है पुलिया भी शती ग्रस्त है यही हाल चोटे-चोटे माइनर का है इसके अंतरगत विभिन माइनर में भी पलीता लगाया गया है इसकी जाच कर कठोर कारवाई की जानी चाहिए ताकि भविश में इस तर खैर अब देखना होगा कि लापर वाही बरतने वालों पर आखिर क्या कारवाई संबंदित विभाग द्वारा की जाती है जांजगीर चांपा से समाधाता महे शुकला की रिपोर्ट आखिरर वोगाय बरतने चाहिंगीर फ्रेटी जान्जगीर टाव यापरा प्रेंट इस तरदेखनी कैनले ट्ला विवागे में घ्यटी जांजगीर विवाराय बिवाने होगा साथ उन्जगर एसे जाहिए।